दोस्तों, मेरे हाथ में आप ये चीज़ देख रहे हैं, इस चीज़ का प्रयोग आप अपने गुड़हल के पौधे में करेंगे तो आपके गुड़हल के पौधे में भी इसी प्रकार से ढेर सारी कलियां और ढेर सारे फूल खिलेंगे। ये चीज़ क्या है और इसका प्रयोग कैसे करना है, ये वीडियो में पूरी जानकारी आपको मिलेगी, तो आप वीडियो में बने रहिए और स्किप मत करिए। और जो लोग मेरे चैनल में नए जुड़े हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। पौधा सभी के गार्डन में होता है और कई जो गुड़हल का जो पौधा होता है एक देसी वैरायटी का होता है और एक हाइब्रिड वैरायटी का। ये देखिए मेरे पास दो प्लांट हैं, एक रेड कलर का है और एक पिंक कलर का। ये ये जो पौधे हैं ये मेरे तीन चार साल हो गए हैं इनको करीब लाए हुए नर्सरी से, और देखिए इसमें कितनी अभी भी अच्छी मात्रा में इसमें कलियां बन रही हैं। ये बरसात के समय इसमें जो है फूल भी अच्छी मात्रा में आते हैं, और अगर आप इसकी केयर तरीके से करेंगे तो आपके भी पौधे में इसी प्रकार से कलियां, ढेर सारी कलियां खिलेंगी। ये देखिए, और जो कलियां हैं ये कई लोग की क्वेरीज होती है जो झड़ जाती हैं। इसका जो रीज़न होता है पौधे में जो कलियां जो झड़ जाती हैं गुड़हल के पौधे में, उसका एक रीज़न ये होता है कि इसमें जो मिलीबग लग जाते हैं उसके कारण भी कलियां ख़राब हो जाती हैं। एक कारण तो ये रहता है, और एक कारण ये रहता है कि आपका पौधा जो है जैसे बारिश में है तो इसकी जो मिट्टी बनी है, आपने देखिए जो मिट्टी बनाई है ये वेल ड्रेन मिट्टी नहीं होगी, तब भी आपकी जो पौधे की कलियां हैं वो सब झड़ जाएंगी। तो पौधे की जो मिट्टी है वो वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए। इसमें आप कोकोपीट का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कोकोपीट जो है बरसात में थोड़ा सा मॉइस्चर उसमें ज़्यादा रहता है, इसलिए आप कोकोपीट का यूज़ ना करके इसमें गोबर की खाद ज़्यादा डाल के और मिट्टी को थोड़ा सा, जैसे ये देखिए मिट्टी मैंने गोबर की खाद यूज़ कर रखी, हर दस पंद्रह दिन में इसमें थोड़ी बहुत गोबर की खाद डालते रहता हूँ, जिससे कि इसकी जो मिट्टी है वह वेल ड्रेन बन जाती है। और गोबर की खाद में कई प्रकार के पोषक तत्व भी होते हैं जिससे पौधे की जो ग्रोथ अच्छी होती है। तो अगर आपके पौधे में अगर अच्छी ग्रोथ नहीं हो रही है और इसमें जो कलियां हैं वो झड़ रही हैं, उसका मेन रीज़न एक जो है वेल ड्रेन मिट्टी ना होना, क्योंकि बरसात में अगर पानी इसमें जमा रहेगा तो उससे भी जो कलियाँ पौधा स्ट्रेस में आ जाता है, जिससे कि आपकी जितनी पौधे में कलियां बनती हैं वो सब गिर जाती हैं। ये देखिए मेरा एक रेड कलर का जो प्लांट है, इसमें भी देखिए कितनी ढेर सारी कलियां आ रही हैं। ये कलियां आगे जाकर जो है फूल में तब्दील हो जाएंगी। ये देखिए फूल कितना अच्छे कलर में आ रहे हैं इसमें, ये देखिए, और कलियां भी ढेर सारी आई हुई हैं। ये पिंक कलर का जो गुड़हल का पौधा है मेरा, इसमें मैंने इस प्रूनिंग करी थी इसकी तीन महीने पहले, उसके बाद का ये रिजल्ट है। आपके गुड़हल के पौधे में अगर ग्रोथ नहीं हो रही है तो आप भी उसकी प्रूनिंग कर सकते हैं, इस समय भी कर सकते हैं। आने वाले दो तीन महीने में उसमें अच्छी फ्लावरिंग आप ले पाएंगे। ये देखिए इसमें जो फूल हैं कितनी अच्छे खिल रहे हैं, देखिए कलर। तो सबसे पहले तो आप जो मिट्टी बनाते हैं उसके जहाँ पौधा लगा रखा आपने उसकी गुड़ाई ज़रूर करें। हर दस दिन में गुड़ाई करेंगे तो बरसात का जो पानी है वो नीचे इसमें रुकेगा नहीं और ड्रेनेज होल से बाहर आ जाएगा। अगर आपके प्लांट जहाँ लगा है आपका, आपके गमले में लगा रखा है या कहीं किसी जगह पे लगा रखा, तो आप सबसे पहले अगर उसमें वेल ड्रेन मिट्टी नहीं बनी है तो आप देखिए इस तरीके से इसमें होल कर देंगे। इस तरीके से कोई चीज़ सरिया या कोई चीज़ लेकर आप उसके चारों तरफ होल कर देंगे, जिससे कि उसमें जो बरसात का पानी है वो रुकेगा नहीं। ये होल करने से क्या होता है, एयर सर्कुलेशन भी बन जाता है पौधे में और जो पानी है वो सब ड्रेन हो जाता है। और सबसे पहले आप चेक करेंगे कि इसका जो नीचे जो ड्रेनेज होल है उस, वो उसमें होल है नहीं है या वो बंद हो गया है, क्योंकि मिट्टी कई बार इसमें ड्रेनेज होल में जाम हो जाती है। आप इसमें जब पानी पड़ता है बरसात का तो रुक जाता है, जिससे कि पौधा स्ट्रेस में आ जाता है, क्योंकि इसकी जड़ों में फंगस लगने का भी डर रहता है। तो आप इस तरीके से इसमें होल करेंगे तो जो जितना पानी इसमें रुकेगा वो सब नीचे ड्रेन ड्रेनेज होल से बाहर आ जाएगा। एक तरीका ये है। और आप इसमें बीच में गुड़ाई करके हल्की हल्की एक दो इंच गुड़ाई करके इसमें गोबर की खाद ज़रूर डालें। गोबर की खाद नहीं है तो आप किचन कंपोस्ट से जो खाद बनाते हैं वो डाल सकते हैं, या आप जो वर्मी कंपोस्ट लाते हैं वो भी यूज कर सकते हैं इसमें। और इसमें सबसे ज़्यादा जो मेन कारण है, इसमें कलियाँ जो बनती हैं वो गिर जाती हैं, या आपके जो फूल आते हैं वो बहुत छोटे साइज़ के आते हैं, इस तरीके से नहीं आते। देखिए जैसे इसमें इतने बड़े साइज़ के फूल आए हैं, उनका कलर भी काफ़ी अच्छा है और कलियाँ भी देखिए कितनी अच्छी हो रही हैं। कलियाँ में कोई कहीं कहीं पर कोई कोई कीड़ा वगैरह नहीं लगा है। तो आप जो मैं आपको शुरू में दिखा रहा था वो चीज़ आपने कैसे यूज करनी है और वो आपको कहाँ से मिलेगी, ये सब मैं बताता हूँ आपको। ये देखिए ये चीज़ है, ये चीज़ जो है ये है मस्टर्ड केक का, मस्टर्ड केक है। इसका पाउडर फॉर्म में भी मिलता है। जो ये सरसों की खली कहते हैं इसको, सरसों की खली आपको जो है ऑनलाइन भी मिल जाएगी, आप अमेज़न से मंगा सकते हैं। मैं आपको उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। या आप अगर कहीं जो बीज वाली दुकान है, बीज वाली दुकान से आपको मस्टर्ड केक जो है पाउडर फॉर्म में भी मिल जाता है और ये इस टाइप से मिल जाएगा आपको। इसका आप यूज ऐसे करेंगे, जैसे आपने देखिए मैंने ये बना रखा है, ये देखिए, ये मस्टर्ड केक का जो मैंने बना रखा है, ये पानी डाल के इसमें इसको घोल रखा है, इसका आप यूज करेंगे। इसको आपने क्या करना है, तीन दिन तक इसको पानी में भिगा के रखना है। आपने थोड़ी मात्रा में लेना है, कम से कम सौ ग्राम लेना है। अगर आपका एक पौधा है तो सौ सौ ग्राम, पचास ग्राम ले लेना आप। एक पौधा है तो मेरे दो पौधे हैं तो मैंने सौ ग्राम करीब लिया था, तो पचास ग्राम आप लेंगे इसको और उसको किसी भी बकेट में या कहीं भी इसको भिगाने के लिए रख देंगे तीन दिन के लिए। तीन दिन अगर इसमें आप गुड़ का यूज करेंगे, गुड़ भी अगर डालेंगे तो, तो गुड़ में भी थोड़ा बहुत पोषक तत्व होते हैं जो पौधे की ग्रोथ और उसके जो फ्लावरिंग है उसको अच्छा करने के लिए बहुत पोषक तत्व होते हैं गुड़ में, तो आप गुड़ का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें ये पचास ग्राम डालेंगे आप, कोई भी बोतल ले लीजिए आप, उसमें पचास ग्राम ये डालेंगे और थोड़ा पानी डाल देंगे उसमें। उसके बाद इसको तीन दिन के लिए इसको किसी छाया वाली जगह में रख देंगे ढक के, और तीन तीन दिन तक इसको घोलते रहेंगे। इस तरीके से इसको तीन दिन एक टाइम इसको इस तरीके से घोल देंगे तो आपका ये जो फर्टिलाइज़र है तैयार हो जाएगा। तो इसका यूज कैसे करना है देखिए, तीन दिन बाद इसको यूज कर रहे हैं तो आप थोड़ा पानी लीजिए। देखिए जैसे मैंने इतना पानी लिया है, इसको थोड़ी मात्रा में मिलाएंगे इस तरीके से, आप थोड़ी मात्रा में मिलाएंगे। और आपने होल जो कर रखे, अगर आपकी मिट्टी सही है, होल नहीं कर रखे हैं तो तब भी इसको यूज कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से आप इसको इसमें डाल देंगे और इसको जैसे मैंने डाल दिया है उसके तीन दिन और इसको यूज जो करेंगे आप, इसको हर दस दिन में करेंगे यूज। और अपने सभी प्लांटों में यूज कर सकते हैं इसको लिक्विड को, जो फ्लावरिंग प्लांट है या फ्रूटिंग प्लांट है उनमें भी यूज कर सकते हैं। तो इसमें इसको हर दस दिन में डालेंगे। उसके बाद पौधे की गुड़ाई ज़रूर करें, गुड़ाई करना ज़रूरी है जिससे कि इसमें एयर सर्कुलेशन नीचे पौधे की जड़ में बना रहे। और इसको धूप में रखें पूरे दिन की, तो आपके पौधे में जो है अच्छी कलियां और अच्छे फूल खिलने लग जाएंगे। और इसमें हर तीसरे चौथे दिन इसमें नीम ऑयल का स्प्रे ज़रूर करें। नीम ऑयल को आप किसी लिक्विड सोप में के साथ मिलाकर और उसमें थोड़ा पानी मिलाकर इसको स्प्रे कर सकते हैं। जिस लिक्विड सोप इसलिए मिलाना है क्योंकि अगर इसमें जैसे मिलीबग वगैरह लगी है तो वो लिक्विड सोप होगा और नीम ऑयल होगा तो उससे चिपक कर नीचे बह जाएंगी, इसमें लग नहीं पाएंगी और वो नीचे गिर जाएंगी। तो आप इस तरीके से अपने गुड़हल के पौधे की देखभाल करेंगे तो आपके पौधे में भी इतनी अच्छी कलियां और फूल खिलने लग जाएंगे। दोस्तों आज का ये वीडियो कैसा लगा आपको, और इसको आगे शेयर कर दें क्योंकि कई लोगों की क्वेरीज होती है कि उनके जो गुड़हल के पौधे में फूल और कलियां नहीं आ रही हैं। धन्यवाद।